नमस्कार दोस्तों आउसी की चैनल में आपका स्वागत है आज मैं ये बेबी बुट लाएं हूँ जो दो से धाय साल के वच्चे के पैर में आराम से आ जाएगा और इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बनने के बाद देखिए कितना खुब्सरोत दिखाए देता है तो चलिए फ्रेंट्स हम बेबी बुट बनाते हैं इसी बनाने के लिए मैंने 10 नंबर की सलाई पे 39 फंदे डाले हैं और 10 लाइन का सिंगल लिप का बाढर बना लिया है यानि एक फंदा-सीधा, एक फंदा-उल्टा एक फंदा-उल्टा का बार्डर तस लाइन का बना लिया है तो अब ये हमारा ग्यार्वा लाइन है और सामने से तो पहला फंदा हम slip कर लेंगे अब उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदो को एक साह लेंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे हमने जाली भी दिया और दो फंदो का एक किया यानि कि वापस हमारे पास दो फंदे हो गए फिर उन अपनी और करेंगे और दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे तो ऐसे हम सभी फंदों के साथ करेंगे दो-दो फंदों को एक साथ लेते जाएंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे यहाँ पे हम जूते में डोरी जालने के लिए खुल बना रहा है तो मैं पूरी लाइन करके आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स जाली देते हुए और दो-दो फंदों को एक साथ लेकर सीधा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर ले गए है और अब रॉंग साइट से यह हमारा बारह वा लाइन है तो सभी फंदे हम उल्टा बुलनेंगे सभी फंदे उल्टा बुनते हुए लाइन कम्प्लेट कर लेंगे सभी फंदे उल्टा बुनते हुए लाइन कम्प्लेट कर ली गई है यह तेरह हमारा लाइन है और सामने से तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे उल्ट करेंगे और 25 फंदे हम उल्टा बुनेंगे एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सूला, सत्रा, ठारा, उन्निस, 20, 21, 22, 23, 24, और 25 तो ये टोटल फंदे हो गए 26 और इस साइड में हमारे 13 फंदे बचे है तो ये इधर इस साइड में 13 फंदे बचे हैं अब हम इधर न बुनके यहीं से वापस लौट जाएंगे और पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और 12 फंदों को उल्टा बुन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा और बारा तो इस पर हमारे टोटल फंदे हो गया तेरा अब हम वापस इधर से ही लौट जाएंगे अब हमने तेरा एक साइड में और तेरा दूसरी साइड में छोड़ दिया है और हम सिर्फ बीच के तेरा फंदो को ही बुनेंगे तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे उन आप अपनी ओर करेंगे और ग्यारा फंदो को हम उल्टा बुनेंगे तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा और बारह हमें फंदे को सीधा बुनेंगे और रॉंग साइड से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और बारह फंदा उल्टा तो तो यह हमारे चार लाइन हो गए और हमें दस लाइन और बुनना है तो दस लाइन बुनके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट्स यह साथ लाइन कंप्लेट हो गया है साथ उल्टे फंदो की धारिया एक दो तीन चार पांच छे साथ और हम सीधी तरफ हैं यानि की चौदा लाइन कंप्लेट हो गया है तो अब हम पंद्रहवा लाइन भी बुनेंगे पहला फंदा स्लिप कर लेंगे उन अपनी और करेंगे और बारा फंदो को उल्टा बुन लेंगे आइड के फंदे हमारे हैं एक दो तीन चार पांच छे इनको हम उठा लेंगे और उल्टा बुनते चले जाएंगे एक दो तीन चार पांच छे और एक ये साथ तो हमने साइड से साथ फंदे उठा ले और अब ये जो फंदे तेरा फंदे हमने छोड़े थे इसे भी हम उल्टा बुनते बुलनेंगे और लास्ट फंदा सीधा बनेंगे और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे बुनते चले जाएंगे तो हमने सभी फंदे उल्टे बुन लिये हैं अब दूसरी साइड के भी साथ फंदे हम उठा लेंगे यह हमने साथ फंदे उठा लेंगे और इनको हम उल्टा बुन लेंगे और साइड के तेरा फंदे इनको भी हम इसी में बुन लेंगे और राइट साइड से भी अब हमें दोनों तरफ से उल्टा बुन लेंगे बुनते हुए 14 लाइन कंप्लीट करना है से दिक्राइब दिख़ाते हैं देखिए फ्रेंस यह हमारा एक, दो, तीन, चार, पांच, छेस, साथ लाइन हो गया और हम सीधी की तरफ से हैं यानि की तेरा लाइन कंप्लिट हो गया है और यह रॉंग साइट से चौद्धावा लाइन है तो इस लाइन में हमें सभी फंदो को क्रोज करना है तो उन अपनी ओर किया उल्टा बुना और पीछी वाला फंदा आके वाले पे चढ़ा दिया या फिर हम इस फंदे को भी 25 लाइन में चढ़ा देंगे और दो दो फंदो को एक साथ लेते जाएंगे और उल्टा बुनते जाएंगे दो फंदो को एक साथ लिया उल्टा बुन लिया दो फंदो को एक साथ लिया और उल्टा बुन लिया तो देखिए हमारे फंदे घटने शुरू हो गया है तो इन दोनों विदियो में से जो हमें अच्छा लगे उससे हम फंदे उतार सकते है तो सारे फंदे उतार के मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रांट सारे फंदे क्रोच कर लिए गए हैं अब इसको हम धागा निकानेंगे ऐसे खीचेंगे और इसे काट देंगे और टाइट करनेंगे तो हमारा यह जूती कुछ इस तरह बनके त्यार हुआ है हमारा जूती कुछ इस तरह बनके त्यार हुआ है अब हमें यहां साइड से सिलाई करने है और इस साइड में दू साइड में हमें सिलाई करने है यह हमारा ऐसे बनके त्यार हुआ है तो हम इसको ऐसे उल्टा कर लेंगे उल्टा कर लेंगे स्वी में धागा ढालेंगे और सिलना शुरू करेंगे झालेंगे शरलब डcol टे जरी मेझा जो डे लकाती शरे कि मैं येचर्टा हमाना चीव प्यारे गा की लड़ है ये रलेंगे ओर जहीज़ए एो और ऐसे इसको खीचेंगे तो यह आगे से गूल हो जाएगा देखिए यहां पर नोक नहीं निकलेगा ऐसे करके खीचेंगे से थोड़ा इसको टाइट करेंगे और अब इसकी हम ऐसे सिलाए करेंगे और अब इसको ऐसे सीधा कर लेंगे अब हमें इसमें डूरी डालना है प्रूरी डालना है बालना है यहां प्रूरी डालना है यहां पर आप दोड़ाए तो देखिए फ्रेंज बेबी बुट त्यार है आशा है आपको अच्छा लगा होगा यदि अच्छा लगा हो तो क्रिप्यार लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक्स फर वाचिंग